अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, सब कैसे हैं? आई होप कि सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, बहुत खुश होंगे, बहुत मज़े में होंगे। आज काफ़ी दिन के बाद हम लोगों ने जो है एक recipe ट्राई की, बहुत ही मज़े की, सबकी फेवरेट recipe होती है जो कि है golgappe. आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से घर में, बहुत ही झटपट बन जाएंगे। बस कुछ टिप्स और ट्रिक्स हैं जिनको आपने फॉलो करना है तो आपके golgappe भी हमारी तरह क्रिस्पी बनेंगे, मज़ेदार बनेंगे और खट्टे बनेंगे। तो बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले डो बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप सूजी। suji ke golgappe बनाएंगे हम आज, जो कि बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। उसमें शामिल कर देंगे वन एट्थ कप मैदा। उसके बाद इसमें शामिल कर देंगे नमक, हाफ टी स्पून जो है नमक शामिल कर देंगे और वन फोर्थ टी स्पून जो है इसमें बेकिंग सोडा ऐड कर देंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, कंबाइन कर लेंगे और फिर उसके बाद रूम टेम्परेचर पानी लेंगे। एज़ रिक्वायर्ड पानी यूज़ होगा इसमें, लेकिन जैसे हम मैदे की डो गूंथते हैं ना, इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी जाएगा क्योंकि सूजी आपको पता है कि फूलती है, तो पानी इसमें थोड़ा सा हम ज़्यादा ऐड करेंगे। तो इस तरह से हम लोगों ने एक डो तैयार कर लेनी है। तो मैं गूंद के वापस आती हूँ। तो हम लोगों ने जैसे नॉर्मल डो गूंथते हैं, बस उसे थोड़ी सी हम लोगों ने नरम रखनी है क्योंकि थोड़ी देर बाद ये बिल्कुल जो है वो हार्ड हो जाएगी। इतनी ज़्यादा सॉफ्ट नहीं गूंदनी क्योंकि अगर हमारी डो सॉफ्ट होगी ना तो फिर हमारे जो golgappe हैं वो सॉफ्ट हो जाएंगे, सॉगी हो जाएंगे बाद में। तो पानी मैंने पूरा गिलास लिया था, तो इतना पानी जो है वो तकरीबन बच गया है, तीन घूंट पानी बच गया था। तो अब हम इसको कवर करके रख देंगे तकरीबन आधे घंटे के लिए। आधे घंटे के बाद देखेंगे तो हमारी डो जो है वो बहुत अच्छे से जो है वो तैयार हो चुकी है, ना हार्ड है ना सॉफ्ट है। इसको एक बार फिर से मुक्की लगा लेंगे। बहुत ही आसान और झटपट recipe आपने लाजमी ट्राई करनी है। तो इस तरह से मैं कोई भी स्टेप मिस नहीं कर रही हूँ, तो आपने भी इस तरह से ही करना है, डो को मुक्की लगानी है। अब हमने इसके चार पेड़े कर लेने हैं इक्वल साइज़ के। अब एक पेड़ा उठाएंगे, थोड़ा सा काउंटर पे मैदा डस्ट करेंगे और एक जो है डो को हम लोग बेल लेंगे। डो को हमने बेल लिया है। डो को आपने पतला बेलना है, इतना ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना कि वो फट जाए, बस इतना कि नॉर्मल जो रोटी होती है ना उससे थोड़ा सा ज़्यादा पतला बेलना है। उसके बाद हम लोगों ने कटर की मदद से इसको शेप दे लेनी है, कट, इनको काट लेना है और इसको कवर कर देना है एक शॉपर से, किसी भी शॉपर से, किसी भी रैप से आप लोग इसको कवर कर सकते हैं ताकि इसको हवा ना लगे। फिर आप लोगों ने इसको वन बाय वन उठाना है और ऑयल को आपने फुल गर्म कर लेना है।
और इस तरह से उठाएंगे और बाकी जो डो है उसको कवर कर देंगे। बाकी के जो golgappe हैं इस तरह से वन बाय वन डालेंगे, इस तरह से प्रेस करेंगे और ये जब तक फूल के ऊपर नहीं आ जाता आपने ऊपर से इसके जो है चम्मच नहीं हटाना। बहुत ही आसानी से golgappe जो हैं वो फूल जाएंगे। इस तरह से सारे के सारे golgappe हम लोग इसमें वन बाय वन डालते जाएंगे और उनको प्रेस करते जाएंगे। जैसे जैसे ये फूल के ऊपर आएंगे नेक्स्ट golgappa डाल देंगे। माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सारे golgappe ही फूल गए थे, बस कुछ थे जो नहीं फूले थे। एंड वाली डो में से कुछ जो बच गए थे वो नहीं फूले थे कुछ, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह सारे फूल गए थे और बहुत ही मज़े के क्रिस्पी तैयार हुए थे। तो यहाँ पे golgappe तो हमारे फ्राई हो रहे हैं। अब दूसरी तरफ हम लोग जो है चटनी तैयार कर लेंगे, खट्टी मीठी इमली की और ग्रीन चटनी। इमली का पल्प ले लेंगे एक कप, ग्रीन चटनी ले लेंगे एक कप। उसके बाद कुछ मसाले जाएंगे इमली में, यहाँ से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नमक चला जाएगा, चीनी और चाट मसाला, भुना कुटा ज़ीरा और टाटरी चली जाएगी। और ये हरे मसा जो हरी चटनी है उसमें चले जाएंगे ये मसाले। यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसमें नमक मैं लिखना भूल गई, तो आप नमक भी ऐड कर लीजिएगा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो अब इन दोनों चटनियों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये पानी है तो इनको मिक्स करने के बाद हम लोगों ने इसमें ठंडा यख पानी ऐड करना है, बाद में बर्फ़ भी ऐड करेंगे उसमें। तो दोनों को हम लोगों ने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब बारी आती है इसमें ठंडा ठंडा पानी ऐड करने की। अच्छा, ये वो पानी है जिसमें हम लोगों ने ना आलू और चने बॉईल किए थे, मैंने वो वेस्ट नहीं किया, मैं वही पानी इसमें डालूँगी और इतना अमेजिंग टेस्ट आता है ना कि आप लोग ये recipe लाज़मी ट्राई करेंगे। ये पानी तो आप लाज़मी बनाएंगे। तो आप लोगों ने इस तरह से ये वाला चनों वाला पानी ऐड कर देना है इसमें, और अगर और ज़्यादा ज़रूरत हुई तो आप लोग दूसरा पानी सिंपल जो टैप वाटर है वो ऐड कर लीजिएगा और उसमें बर्फ़ शामिल कर लीजिएगा। तो ये तैयार है हमारा खट्टा पानी, इमली का और ग्रीन चटनी वाला पानी। और ये हमारे पास प्याज, टमाटर और चने, आलू, और ये है हमारे बहुत ही मज़े के क्रिस्पी से golgappe. अब बारी आती है फिलिंग करने की गोलगप्पों में और उनको एंजॉय करने की। तो मैंने भाई से कहा कि एज़ यूजुअल जो है आप रिव्यू दो, तो उसने जो है वो गोलगप्पों का रिव्यू दिया और बहुत टेस्टी लगे। उसने कहा कि मज़ा आ गया आज तो, बाहर के गोलगप्पों की छुट्टी हो गई। बहुत ही टेस्टी golgappe और पानी का जो खट्टा वाला पानी बहुत ही टेस्टी बना।
तो चलें आपको टेस्ट करके बताते हैं कि कैसे बने हैं। तो एक गल, एक golgappa लिया हमने और इस तरह से उसमें होल किया, बहुत ही क्रिस्पी बने थे। तो उसमें फिल कर लेंगे हम अपनी चाट। मैंने कहा कंजूसी क्यों कर रहे हो, थोड़ी ज़्यादा डाल लो। फिर उसने इमली वाले पानी के साथ ट्राई किया पहले। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही टेस्टी बने थे, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। अल्लाह हाफिज़।